एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं दोस्तों super fifty cup 2021 Barbados Pride versus Jamaica Scorpions match number 14 Dream 11 team prediction में। ये चैनल है CRIC FANTASY LEAGUE. दोस्तों ये आपका परिवार है CRIC FANTASY LEAGUE. याद रखना दोस्तों, आप चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, लेकिन यकीन करिए आप एक दिन यहाँ पे अपना टाइम ज़रूर देंगे, सब्सक्राइब अपने आप कर लेंगे, क्योंकि जो ईमानदारी और जो विश्वास और जो हार्ड वर्किंग दिखा रहा हूँ दोस्तों, उसका रिजल्ट आपको ज़रूर मैं दूंगा, उसका रिजल्ट मुझे भी मिलेगा दोस्तों। आपका प्यार मिलेगा, आपका सपोर्ट मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। बस दोस्तों बात करते हैं इस मैच की। इस मैच का प्रिडिक्शन तैयार करते करते दोस्तों आप यकीन कर लीजिए 1 2 3 4 5 10 पेज भरे हैं। इसका जो स्टैट्स डाटा कलेक्ट करते करते बहुत सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पे नहीं दे पाऊँगा दोस्तों, उसको मैं बता दूंगा आपको क्या करना है, कैसे करना है। बस आप वीडियो को पूरा देखें, अभी बहुत टाइम है, बार बार देखेंगे तो क-, कई सारी नई चीज़ें आपको मिलेगी। और जो भाई बोलते हैं कि मैं अटक जाता हूँ, फंस जाता हूँ, प्लीज़ यार एडजस्ट कर लो, देख लो, हो सके तो आगे सुधार हो जाए। देखते हैं बारबाडोस का बात करें टेबल पे तो 4 मैच खेला है, 1 जीता है, 3 हारा है, चौथे पोजीशन पे है। वहीं पे जमैका की बात करें, 4 मैच खेला है, 1 जीता है, 3 हारा है, छठवें पोजीशन पे है। डेट की बात करें तो आज 21 तारीख है, रात को 11 बजे मैच है, कूलिस क्रिकेट ग्राउंड एंटीगुआ से। पिच रिपोर्ट की बात करें तो सीधी सी बात है दोस्तों, मिडिल ऑर्डर में स्पिनर को ये पिच अब हेल्प कर रही है। सेकेंड इनिंग हो, फर्स्ट इनिंग हो, बोथ साइड्स के स्पिनर आपकी टीम में अगर आप रिस्क लेने वाले हो, अच्छे अच्छे बैट्समैन हैं, अगर आप उन पे रिस्क लेना चाहते हो तो आप उनके साथ स्पिनर को ऐड करके अपनी एक टीम बना सकते हो। ऐसा करके आप मिनी जीएल या जीएल में जा सकते हो। बात करें ब्रीफ स्कोर की, दोनों टीमें जो लास्ट मैच इस वेन्यू पे खेल के आई हैं उसकी बात करें दोस्तों तो बिडवर्ड आइसलैंड की बात करें 260 रन बनाई 8 विकेट के नुकसान पे 50 ओवर में। वहीं जमैका 168 रन ही बना पाया 10 विकेट के नुकसान पे 36.4 ओवर में। दोस्तों यहाँ से, यहाँ से इनका जो, इनका जो रन रेट है ना जमैका का, वो माइनस वन पॉइंट टू समथिंग है और इसका 0.5 है। अगर रन रेट की बात करें तो बारबाडोस तीसरे पोजीशन पे है, बारबाडोस, और जमैका जो है लास्ट पे है। लास्ट पे इनका पॉइंट्स भी है और इनका रन रेट भी है। मतलब जमैका अगर हारा है ना तो एकदम हार गया है, मतलब धांसू हारा है। और बारबाडोस जो है जीता है तो एकदम लड़ के जीता है, फाइट करके जीता है। न-, बात करें दोस्तों ब्रीफ स्कोर की, तो यहाँ से आप देख सकते हो, यही मैं कह रहा था, बिडवर्ड आइसलैंड 260 बनाया, जमैका एक सौ अड़सठ ही बना पाया। मतलब कितना बड़ा डिफरेंस है, हार गए तो हार गए, एकदम से हार गए ये लोग। ए मैकर्थी पचास रन, पचपन रन, एफ एलन उनतालीस रन बनाए, दो विकेट भी लिए थे। आर पावेल बैटिंग में कुछ नहीं कर पाए तो तीन विकेट ले लिए। वहाँ पे बारबाडोस और लीवर्ड आइसलैंड के बीच जो मैच हुआ इस वेन्यू पे, उसमें एस ब्रूक्स की बात करें छियानवे रन बनाए थे, जे कार्टर अट्ठावन रन, जे होल्डर दो विकेट, सी होल्डर दो विकेट। अगर सी होल्डर खेलता है ना दोस्तों तो इसको जरूर ट्राई करना, क्योंकि सी होल्डर के रिकॉर्ड दोस्तों हेड टू हेड के काफ़ी शानदार हैं। सी होल्डर अच्छे प्लेयर हैं, हर मैच में लगभग एक दो एक दो ऐसे विकेट इनको मिला है। तीन मैच खेले हैं दोस्तों, छः विकेट लिए हैं। अब देख आगे दिखाएंगे, स्टैट्स दिखाएंगे दोस्तों, आप देखते रहिए, बस लगातार देखते रहिए दोस्तों। स्किप करते हो ना तो आप कई सारी चीज़ें मिस कर देते हो। जैसे कल फुटबॉल के मैच में एक दो मैच जो है थोड़ा सा गड़बड़ गया, आप टीम पे जाते हो, मेरी टीम पे जो मैं टीम देता हूँ, जो मैं यहाँ बताता हूँ दोस्तों, उस पे नहीं जाते हो दोस्तों। मैं कई बार कह चुका हूँ कि अभी टेलीग्राम मैं नहीं स्टार्ट कर पाऊँगा जब तक वन के सब्सक्राइबर नहीं हो जाते हैं। वन के होने के बाद मैं टेलीग्राम स्टार्ट करूंगा, तब वहाँ पे फाइनल टीम दूंगा दोस्तों। यहाँ पे कोई सात घंटे, दो घंटे, तीन घंटे पहले पहले फाइनल टीम नहीं डिसाइड कर सकता, कोई नहीं बता पाएगा दोस्तों। बस आप जो मैं बोलूँ सुनते रहिए, यकीन करिए। इमरान खान की बात किया था मैं, दो बार बार बात किया था दोस्तों इमरान खान की। इमरान खान और क्या था वो, खैरी पैरी शायद थे, उनकी मैं बात किया। अभी उस टीम की बात करते हैं दोस्तों, आज उसका हम ब्रीफ प्रिडिक्शन कर डालते हैं फिर से एक बार, देखते हैं दोस्तों क्या होता है उस मैच में, क्या क्या मैं बोला था। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की बात करें 220 रन है, रिकॉर्ड चेस करते हुए टीम तीन बार जीती है, दो बार हारी है। टॉप परफॉर्मर की बात करें दोनों टीमों से तो बारबाडोस की तरफ से जे कार्टर 10 मैच में 421 रन, बावन का एवरेज, शानदार खेल रहे हैं दोस्तों। एस ब्रूक्स की बात करें चार मैच खेले हैं, एक सौ अट्ठानवे रन बनाए हैं, उनचास दशमलव पाँच का इनका एवरेज है। असले नर्स की बात करें दस मैच खेले हैं, सत्रह विकेट लिए हैं, चार दशमलव छः सात का इनका इकोनॉमी है। जे बिशप की बात करें तो आठ मैच खेले हैं, दस विकेट लिए हैं, तीन दशमलव नौ दो का इनका इकोनॉमी है। जे बिशप दोस्तों जीएल पिक है, आप इनको जीएल में ट्राई करना। लेकिन एस्ले नर्स दोस्तों आज मुझे लगता है कि ये प्लेयर झंडा गाड़ेगा, देखते हैं दोस्तों। जमैका की बात करें तो आर पॉवेल सबसे सीनियर प्लेयर हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस है इनका। super50 cup में दस मैच में पाँच सौ तेरह रन बनाए हैं, सत्तावन का एवरेज है दोस्तों।
अगर आप चाहो तो इन पे as a captain vice captain risk ले सकते हो। यहाँ स्टैट्स भी बता रहे हैं, इनका रिकॉर्ड भी काफ़ी शानदार है दोस्तों। इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड भी शानदार, काफ़ी शानदार है दोस्तों। हेड टू हेड रिकॉर्ड इनका काफ़ी शानदार है। मैकार्थी सभी के कप्तान वाइस कप्तान होने होंगे आज के हेड टू हेड में, मिनी लीग मिनी जीएल में आपके भी यही होने चाहिए। डिबुली की बात करें, आप इनको जीएल में ट्राई कर सकते हो। इनका स्टैट्स देखिए, आठ मैच में पंद्रह विकेट, फाइव पॉइंट एट फाइव का इकोनॉमी है। डिबुली एक डिफरेंशियल पिक है आज के लिए मेरी तरफ से, आप चाहें तो इनको ट्राई। ओ थॉमस, अगर दोस्तों प्लेइंग इलेवन में ये बंदा दिखाना मेरी टीम में होगा, हेड टू हेड में होगा, देखते हैं, क्योंकि इसका हेड टू हेड का रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। ये मेरी टीम में होंगे, विकेट मिले या ना मिले। दोस्तों टीम बनाने के लिए ना कोई लॉजिक, कोई स्टैट्स, कोई रिकॉर्ड तो होने ही चाहिए। अगर आप ऐसे ही तुक्का मार दिए, एक मैच में चला एक मैच में नहीं चला, इस मैच में चलेंगे उस मैच में नहीं चलेंगे, तो दोस्तों आपका जो कंटिन्यूटी होती है ना वो नहीं मिलती है। हाँ, मैं मानता हूँ कि स्टैट्स जो होते हैं कभी कभार गलत हो जाते हैं, लेकिन स्टैट्स दोस्तों कभी कभार गलत हो सकते हैं, लेकिन दोहराया जरूर जा सकता है। अब विराट कोहली हैं, उनके स्टैट्स इतने शानदार हैं, वो कभी कभार शून्य पे भी आउट होंगे तो आप हार सकते हो दोस्तों, लेकिन वो कभी कभार अच्छा भी खेलेंगे, इसकी गारंटी हमेशा रह होती है दोस्तों। तो वही मैं कह रहा हूँ कि टीम बनाने के लिए कोई ना कोई लॉजिक स्टैट्स होने चाहिए, और लॉजिक पे मैं टीम बनाता हूँ दोस्तों, ऐसे तुक्का मार के टीम नहीं बनती है दोस्तों। हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें, यहाँ पे जमैका बारबाडोस के बीच में जमैका पहले बैटिंग करते हुए 313 रन बनाया, वहीं पे बारबाडोस 305 रन ही बना पाया। इस मैच में जमैका जो है जीत गया। बात करें बारबाडोस और जमैका, बारबाडोस पहले बैटिंग करते हुए दो सौ पैंसठ रन बनाया, जमैका 190 रन ही बना पाया। इस मैच में जमैका हार गया। बात करें बारबाडोस जमैका, बारबाडोस पहले बैटिंग करते हुए 246 रन बनाया, जमैका 207 रन ही बना पाया। इस मैच में भी जमैका हार गया। बात करें जमैका बारबाडोस की, जमैका पहले बैटिंग करते हुए 226 रन बनाया, 10 विकेट के नुकसान पे। वहीं बारबाडोस एक सौ तिरानवे रन ही बना पाया। इस मैच में जमैका जीत गया दोस्तों। बात करें इस मैच की, बारबाडोस पहले बैटिंग करते हुए दो सौ सत्तावन रन बनाई, वहीं पे जमैका 214 रन ही बना पाई। इस मैच में जमैका हार गया। मतलब जमैका पाँच में सिर्फ दो गेम जीता है, तीन गेम हारा भी है। तो हमारा फेवरेट बारबाडोस हो सकता है। आप एक या दो टीम जमैका फेवरेट बना के भी जा सकते हो, क्योंकि जो स्टैट्स बोल रहे हैं ना दोस्तों वो काफ़ी शानदार है। और मुझे ऐसा लगता है कि आज जमैका के कई ऐसे प्लेयर हैं जो झंडा जरूर गाड़ेंगे। देखते हैं दोस्तों, बात करते हैं हेड टू हेड परफॉर्मर की, तो यहाँ से जे कार्टर होल्डर, होल्डर दोस्तों एक या दो मैच खेले हैं, लेकिन मैं इनको इसलिए रखा हूँ कि ये आपकी टीम के सबसे इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। अगर ये फर्स्ट बॉलिंग करते हैं होल्डर, तब मेरी टीम के हेड टू हेड के एज अ वाइस कैप्टन भी होंगे। अगर फर्स्ट बॉलिंग करते हैं तब, सेकंड बॉलिंग करेंगे तब देखेंगे दोस्तों, मैं चेंज कर सकता हूँ। ये सब चीज़ें ना दोस्तों आपको कहीं नहीं, नहीं मिलेगी कि फर्स्ट बॉलिंग सेकंड बॉलिंग करेंगे तो कप्तान वाइस कप्तान किसको बनाना है। आपको दोस्तों पूरा वीडियो जब तक नहीं सुनोगे, मैं बार बार कहता हूँ वीडियो पूरा सुनिए तभी कुछ होगा। J Carter head to head में भी निकल के आ रहे हैं और जे कार्टर टॉप बैट्समैन के लिस्ट में भी बारबाडोस की तरफ से है दोस्तों। दस मैच में इनका बावन का एवरेज है, ये याद रखना। जमैका की तरफ से R Powell, McCarthy, O Thomas. O Thomas दोस्तों हेड टू हेड में निकल के आए। यही मैं बोल रहा था कि अगर ओ थॉमस आते हैं, आठ मैच में चौदह विकेट है, टॉप बॉलर में ये भी हैं दोस्तों, 5.64 का इनका इकोनॉमी है, तो आपकी टीम में ये होने चाहिए। वहीं से मैकार्थी दोस्तों शानदार फॉर्म में, इस टीम के खिलाफ दोस्तों मैकार्थी का रिकॉर्ड जो है काफ़ी शानदार है। आप चाहो ये चाहो क्या दोस्तों आज सभी के कप्तान होने वाले हैं। आर पावेल की बात करें दोस्तों, आर पावेल सत्तावन का एवरेज है, आप समझ सकते हो, इनका सत्तावन का, इनका इकतालीस का। आर पावेल का सत्तावन का है, वहीं मैकार्थी का इकतालीस का है। लेकिन दोस्तों मैकार्थी बॉलिंग भी कराते हैं, पाँच से छः, छः से सात ओवर पूरा अपना ओवर भी कराते हैं। अगर ये दोस्तों खेलते हैं, अगर ये बॉलिंग कराते हैं, विकेट ले लेते हैं, तो काफ़ी अच्छे पिक बन जाते हैं। इसीलिए आज के कप्तान McCarthy head to head team के। हाँ, वाइस कप्तान आप आर पावेल या जे कार्टर, ये आपके ऊपर है। आर पावेल या आर पावेल यहाँ से या जे कार्टर, जे कार्टर दोस्तों, हाँ जे आर पावेल या जे कार्टर यहाँ से, जे कार्टर या आर पावेल, इन दोनों में से आपको किसे सेलेक्ट करना है ये आपके ऊपर है। या तो जेसन होल्डर के साथ जा सकते हो, जनता जेसन होल्डर के साथ जा रही है, आप भी जा सकते हो। मैं अभी एक ऐसा और पिक बताऊंगा दोस्तों जिसके साथ आप वाइस कप्तान में जा सकते हो। रिस्क होगा थोड़ा सा, लेकिन रिस्क में ही मज़ा है दोस्तों। ड्रीम इलेवन खेलना है, जीतना है तो रिस्क लेना ही होगा। जमैका स्कॉर्पियंस की जो प्लेइंग इलेवन हो सकती है आज की दोस्तों देख सकते हो, उनके परफॉर्मर क्या क्या परफॉर्मेंस किए हैं आप देख सकते हो। यहाँ से जो दोस्तों जीएल के पिक निकल के आ रहे हैं वो है एफ एल एन।
एफ हेलन दोस्तों ये आज की मेरी जमैका की तरफ से जीएल के पिक हैं। एफ हेलन के साथ साथ जे मार्चेंट, ये दो प्लेयर आज के जीएल के पिक हैं, आप चाहो तो इनके साथ जा सकते हो। ए थॉमस आपकी टीम में होंगे, ए थॉमस या साई होप दोस्तों अभी मैं बताऊंगा किसको आपको लेना है। अगर साई होप खेलते हैं तब आपको बताऊंगा कि उनको लेना है या ए थॉमस को लेना है। ब्रेडन किंग आपकी टीम में होंगे, पॉलमर जीएल के पिक हैं, मैकार्थी आपकी टीम में होंगे, आर पॉवेल आपकी टीम में होंगे। ये तीन प्लेयर दोस्तों, ब्रेडन किंग, मैकार्थी, पॉवेल, ये तीन प्लेयर यहाँ से आपकी टीम में अभी के लिए होने चाहिए। एफ एलन भी आप जा सकते हो एफ एलन के साथ। बात करें बारबाडोस प्राइड की, बारबाडोस की तरफ से दोस्तों जे ग्रिप्स आपकी टीम में, एस ब्रूक्स आपकी टीम में, जोना कार्टर आपकी टीम में, रोस्टन चेस आपकी टीम में। ये चार प्लेयर यहाँ से, एक पांच प्लेयर, इसले नर्स छः प्लेयर, छः प्लेयर यहाँ से दोस्तों मुझे दिख रहे हैं जो आपकी टीम में हेड टू हेड की टीम में जरूर होने चाहिए। अकीम जॉर्डन के साथ अगर सातवां प्लेयर इसलिए नर्स या अकीम जॉर्डन, ये आप पे है कि आप किसके साथ जाओगे। ये पांच प्लेयर दोस्तों आपकी टीम में, हाँ अगर रिस्क लेना है तो रोस्टन चेस पे दोस्तों, रोस्टन चेस या एस्ले नर्स, इन दोनों के साथ एक रिस्क आपको देता हूँ। रोस्टन चेस या एस्ले नर्स, इन दोनों में से एक को लेना है। सी होल्डर आपकी टीम में होने चाहिए, Justin Greaves, Brooks, Jonah Carter, ये तीन ऊपर से, तीन ऊपर से जेसन होल्डर और चिमार होल्डर, ये तीन दो पाँच हो गए। यहाँ से रोस्टन चेस छः हो गए। अगर आप बारबाडोस फेवरेट बना रहे हो तो छः प्लेयर ये आपकी टीम में होने ही चाहिए। यहाँ से दोस्तों बात करें, अगर आप जमैका फेवरेट बना रहे हो तो आपकी टीम में ये तीन प्लेयर, चार प्लेयर होने चाहिए। ब्रेडन किंग, पॉलमर को हटा दो दोस्तों, ये जीएल पिक है। ए मैकार्थी, आर पावल, ये तीन प्लेयर यहाँ से दोस्तों। उसके अलावा एफ हेलन या जे मार्चेंट, ये दो प्लेयर यहाँ से, तीन दो पाँच यहाँ से हो गए, छः वहाँ से ग्यारह हो जा रहे हैं दोस्तों। आप इनके साथ हेड टू हेड भी जा सकते हो क्योंकि काफ़ी शानदार प्लेयर हैं अगर आपकी टीम बन जा रही है तब। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो कैप्टन की जो पिक आज निकल के आ रहे हैं वो है एस ब्रूक्स, ए मैकार्थी, वहीं वाइस कैप्टन पिक निकल के आ रहे हैं जेसन होल्डर, आर पॉवेल. दोस्तों यहाँ पे आप वीडियो स्किप कर देते हैं, ये सारी चीज़ें मिस कर जाते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन, यहाँ से दोस्तों दो कैप्टन आपके और दो वाइस कैप्टन, इनको रोटेट करके भी आप अपनी पाँच या छः टीम जीएल की बना सकते हो। जीएल की बात करें दोस्तों, एस्ले नर्स आज मैं इन पे रिस्क लेने वाला हूँ जीएल में, देखते हैं ये क्या करते हैं। इसके अलावा दोस्तों निकल कीटन अगर खेलेंगे तो मैं इन पे भी रिस्क लूँगा, देखते हैं। तो अब बात करते हैं दोस्तों ए थॉमस और साई होप की। दोस्तों साई होप एक बहुत शानदार प्लेयर है, इसकी तुलना जो है विराट कोहली से की जाती थी।
इतना शानदार प्लेयर है दोस्तों वेस्ट इंडीज़ का शाई होप। अगर ये सेकंड बैटिंग करता है ना तो मेरी हेड टू हेड टीम का एक टीम का मिनी जीएल में कप्तान जरूर होगा। जीरो पे आउट हो जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन अगर ये सेकंड बैटिंग करता है तो मेरी एक टीम का वाइस कप्तान होगा। फर्स्ट बैटिंग करे, सेकंड बैटिंग करे, मेरी टीम में शाई होप ही होंगे ए थॉमस की जगह पे। देखते हैं दोस्तों, अब टीम की दिखा देते हैं जल्दी से आपको दोस्तों, काफ़ी टाइम हो गया है। आज की जो ड्रीम इलेवन की टीम है दोस्तों, यार सॉरी दोस्तों जुकाम हो गई है, बहुत ज़्यादा लगा हुआ हूँ, बस आपके सपोर्ट आपके प्यार के लिए लगा हूँ। आप सपोर्ट करते रहिए, प्यार करते रहिए। जल्दी से सभी लोग चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें। बात करते हैं दोस्तों प्लेयर्स की। सबसे पहले आपको प्लेयर्स के बारे में बता दें, पचपन परसेंट इनका सिलेक्शन है, सत्तावन परसेंट इनका सिलेक्शन है। मैं शाई होप के साथ जा रहा हूं दोस्तों, आप चाहें तो ए थॉमस के साथ जा सकते हो, ये आपकी, आपके ऊपर डिपेंड है दोस्तों। मैं इसके ऊपर जाऊंगा क्योंकि स्टैट्स रिकॉर्ड मेरा बिलीफ हमेशा इस पे है। देखते हैं दोस्तों बैट्स बैट्समैन की बात करें, ब्रेडन किंग दोस्तों छत्तीस परसेंट सिलेक्शन है, छत्तीस परसेंट। अगर ये फर्स्ट बैटिंग करता है ना दोस्तों तो ये मेरी टीम में होगा, हेड टू हेड की टीम में होगा, खुल के मैं बोल रहा हूँ दोस्तों। जिस तरीके से मैं बोल देता हूँ ना, जिस तरीके से बता देता हूँ प्लेयर के बारे में, उतना कोई भी यूट्यूबर कभी नहीं बोलेगा, क्योंकि सभी अपने व्यूज़ अपने सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए टीम ऐसी देते हैं ना कि उसी में घोल मेल हो जाए। तो ये चीज़ें इस चैनल पे नहीं होगी। जो मुझे समझ में आएगा, जो मैं करूँगा वही मैं आपसे शेयर करूँगा, बस इसके अलावा कुछ नहीं। बात करें आर पॉवेल की, मेरी टीम में होंगे, एस ब्रूक्स होंगे, जे कार्टर मेरी टीम में होंगे, ए मैकार्थी मेरी टीम में होंगे दोस्तों, ए मैकार्थी मेरी टीम में होंगे, जस्टिन ग्रीव्स, इनका सिलेक्शन जो है छाछठ परसेंट है दोस्तों। जस्टिन ग्रीव्स का सिलेक्शन छाछठ परसेंट है। और जस्टिन ग्रीव्स की आपको इनिंग्स दिखा दें दोस्तों, जस्टिन ग्रीव्स अट्ठानवे रन, अड़तीस रन, बासठ रन और छिहत्तर रन, ये है जस्टिन ग्रीव्स। एस ब्रूक्स की बात करें दोस्तों तो एस ब्रूक्स का सिलेक्शन परसेंटेज यहाँ पे देखिए कितना है, छियासी परसेंट है। इनकी इनिंग जो है इक्कीस है, छियानवे है, बीस है, इकसठ है। दोस्तों आज मुझे ऐसा लगता है ये प्लेयर आज नहीं चलेगा, देखते हैं दोस्तों, ऐसा मुझे लगता है दोस्तों, हो सकता है चल जाए, हो सकता है शतक मार दे, लेकिन दोस्तों ऐसा मुझे लग रहा है तो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। एस ब्रूक्स अभी के लिए मेरी टीम में है, देखते हैं दोस्तों। जे ग्रीव्स काफ़ी शानदार प्लेयर हैं दोस्तों, अगर इनकी बैटिंग आती है, फर्स्ट बैटिंग करते हैं तब ये एक अच्छे पिक बन जाते हैं वाइस कप्तान के।
यहाँ से साई होप दोस्तों, साई होप की बात करें तो ये सेकंड बैटिंग करेंगे तो मेरे कप्तान होंगे एक टीम के मिनी जीएल में। बात करें अब ऑलराउंडर की, ऑलराउंडर में दोस्तों अब यहाँ से सबसे बड़ी दिक्कत क्या है ना कि यहाँ से बैट्समैन आपके पांच प्लेयर हो जाएंगे, एक ये हो जाएगा विकेट कीपर, छः हो गए, सिर्फ दो ऑलराउंडर के साथ आप जा पाओगे। दो ऑलराउंडर में आप होल्डर होने ही चाहिए आपकी टीम में। नर्स, चेस, मार्चेंट, ये तीन प्लेयर दोस्तों। मार्चेंट चलो जीएल के पिक हैं, इनको जीएल में रखना। डी ग्रीन जीएल के पिक है, रॉस्टन चेस, एफ हेलेन दोस्तों, इन दोनों में आपको किसके किसके साथ जाना है। अगर दोस्तों ये सेकंड बैटिंग करते हैं तो आप इनके साथ जा सकते हो, अगर ये फर्स्ट बॉलिंग करते हैं तो आप इनके साथ, अगर ये सेकंड बॉलिंग करते हैं दोस्तों तब आप इनके साथ जा सकते हो। ये फर्स्ट बैट फर्स्ट सॉरी दोस्तों फर्स्ट बैटिंग आप इनके साथ जा सकते हो, सेकंड बैटिंग आप इनके साथ जा सकते हो दोस्तों। आपको डिसाइड करना है कि आपको क्या करना है। इसलिए नर्स अभी मेरी टीम में है, रॉस्टन चेस नहीं है दोस्तों, काफ़ी बड़ा रिस्क है। सामने वाले की टीम में हुए अच्छा कर दिए तो मैं पूरा का पूरा हार जाऊंगा। बात करें यहाँ से दोस्तों, कॉटरेल अगर खेलेंगे दोस्तों तो मेरी टीम में होंगे, मैं इनको आंख बंद करके अपनी टीम में रखूंगा। ए नर्स हमेशा मेरी टीम में होंगे। यहाँ से अब दोस्तों जो प्लेयर निकल के आ रहा है, अगर ये प्लेयर खेलता है दोस्तों ओ थॉमस, तो ये मेरी टीम में होगा दोस्तों, hundred percent head to head team में होगा। कुछ ना दे, जीरो पॉइंट दे, लेकिन मेरी टीम में होगा। अकीम जॉर्डन काफ़ी शानदार बॉलिंग करा रहे हैं, होने ही चाहिए। अभी पांच विकेट लेके आ रहे हैं दोस्तों। सी होल्डर की बात करें तो हर मैच में इनका दो दो विकेट है, आपकी टीम में होने चाहिए दोस्तों। तीन बार दो दो विकेट लिए हैं, छः विकेट लिए हैं, अगर खेलते हैं तो होने चाहिए दोस्तों। यहाँ जे रॉयल का सिलेक्शन जो है छाछठ परसेंट है, एक इनिंग में अड़तीस या बत्तीस रन भी बनाए हैं। एक जे रॉयल जो है एक या दो विकेट इनको मिला भी है, टोटल तीन विकेट लिए हैं, चार चार हाँ तीन या चार मैच भी ये खेले हैं। तो आप चाहो तो जनता के साथ जा सकते हो। अभी के लिए ये मेरी टीम में नहीं है, क्योंकि मेरी टीम में मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों मेरी टीम आज की क्या है। मेरी आज की जो हेड टू हेड की टीम है दोस्तों, आप देख सकते हो, ये मेरी हेड टू हेड की टीम है। आर पॉवेल है, एस ब्रूक्स है, जे कार्टर है। यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे सबसे बड़ा रिस्क क्या है ना, जे ग्रीव्स नहीं है दोस्तों। मैं अभी के लिए चेस लिया हूँ, लेकिन दोस्तों मैं यहाँ से चेस को हटा के यहाँ से जे ग्रीव्स को ज़रूर ऐड करूँगा, आप इस बात को याद रखना। यहाँ से बॉलिंग सेक्शन की बात करें, वो थॉमस अगर खेलते हैं, अभी के लिए खेल रहे हैं, मेरी टीम में है। जे रॉयल मेरी टीम में है, असले नर्स मेरी टीम में है। जे रॉयल अगर कॉटरल खेलेंगे तो जे रॉयल मेरी टीम में नहीं होंगे, ये जॉर्डन होंगे। अगर दोनों नहीं खेलते दोस्तों, जे रॉयल या कॉटरल दोनों नहीं खेलते तो ए जो ए होल्डर मेरी टीम में, सी होल्डर दोस्तों सॉरी सी होल्डर मेरी टीम में होंगे। दोस्तों बात करें दूसरी टीम की, दूसरी टीम मेरी ये है, आप देख सकते हो ये टीम मेरी आज की हेड टू हेड की टीम है। आप चाहो तो इसके साथ जा सकते हो। ये मेरी हेड टू हेड की टीम है, फाइनल है दोस्तों। ये मेरी हेड टू हेड की टीम है। थोड़ा सा चेंज अगर मैं किया तो बॉलिंग सेक्शन से ओ थॉमस के प्लेस पे किसी ऐसे बॉलर को ट्राई करूंगा जो सेकंड बॉलिंग में अच्छा परफॉर्मेंस किया हो। जैसे बात करें यहाँ से एस एसले नर्स हैं ही, यहाँ से दोस्तों बात करें सेल्डर कॉटरेल अगर आते हैं तो वो मेरी टीम में सीधे सीधे ऐड हो जाएंगे, बस सीधी सी बात है। एफ हेलन या रॉस्टन चेस, इन दोनों में हेड टू हेड में अभी कन्फ्यूजन है। एफ हेलन होंगे, रॉस्टन चेस होंगे, ये आपके ऊपर है, दोनों में से आपको किसके साथ जाना है। ये पांचों प्लेयर मेरी टीम में होंगे दोस्तों, आपकी भी टीम में होने चाहिए, क्योंकि सब कोई इसमें से कोई कुछ भी कर सकता है। इतने अच्छे फॉर्म में है, इतना अच्छा इनका स्टैट्स है। यस होप की बात करें, यस होप कंफर्म है, मेरी टीम में रहेंगे। आपकी टीम में चाहो तो आप ओ थॉमस के साथ जा सकते हो। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो चैनल को लाइक करके ही जाना, वो सब्सक्राइब करके ही जाना, वीडियो को लाइक कर देना। अब दोस्तों जानते हो अभी मैं यूट्यूब लगभग एक महीने हो गया, एक महीने होने वाला है। एक महीने में दोस्तों अभी ये नहीं लगा कि क्या बोलना है क्या करना है, अभी सोचा कुछ नहीं हूँ दोस्तों। आता हूँ सीधा वीडियो बनाता हूँ, डाल देता हूँ, ना एडिट ना कुछ ना कुछ दोस्तों। बस मुझे भरोसा है कि जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ मेहनत है, ईमानदारी है, लगन है, उस बेस पे बता रहा हूँ, तो आप लोग ज़रूर सपोर्ट करेंगे। बस आपका सपोर्ट चाहिए। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इस मैच में आप मिनी जीएल ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि इस यह मैच जो है मिनी जीएल के लिए काफ़ी शानदार है। तीन से चार मेंबर की लीग के लिए भी काफ़ी शानदार है, क्योंकि एक प्लेयर आपकी पूरी लीग को बहुत ऊपर तक लेके जा सकता है। बात करें आज के कप्तान के चॉइसेस के मिनी जीएल के दोस्तों, S Brooks, J Carter, R Powell, ये तीन प्लेयर यहाँ से। रॉस्टन चेस एक टीम में दोस्तों इनको कप्तान बना के आप मिनी जीएल में छोड़ देना, उसके बाद आप इनको हेड टू हेड में चाहो तो रिस्क ले सकते हो, इनके जगह पे एफ एल एन को लेके यहाँ से एक प्लेयर आपका ऐड हो जाएगा यहाँ से ब्रूक्स। दोस्तों ब्रूक्स जो है इनके साथ एज अ कप्तान भी आप जा सकते हो। साई होप दोस्तों ये भी अच्छे पिक है एज ए कप्तान के, अगर आप ड्रीम इलेवन के ग्यारह मेंबर के साथ जीएल खेलते हो तब। साई होप दोस्तों इनको तीन मेंबर चार मेंबर में भी एज अ वाइस कैप्टन जरूर यूज करना एक टीम में हो सके तो आज अच्छा खेल जाएं। मिलते हैं दोस्तों जल्द ही, तब तक के लिए bye bye, take care, love you. Mummy papa से प्यार करें, हमेशा उनका ख्याल रखें। अभी छः घंटे इकतीस मिनट रह गए हैं दोस्तों मैच को शुरू होने में। आज कम से कम दोस्तों बीस लाइक तो आना ही चाहिए। आपका लाइक मेरा सपोर्ट होगा दोस्तों, आपका लाइक मेरा मोटिवेशन होगा दोस्तों। तो बस यही सोच के आप लाइक कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। फैमिली के मेंबर जल्दी से चार वन के हो जाएं दोस्तों, उसके बाद हम लोग इतनी सारी चीज़ें लाएंगे ना कि आप लोग कहेंगे कि हाँ CRIC FANTASY LEAGUE है जहाँ पे हमें सब कुछ मिलता है। मिलते हैं दोस्तों, bye bye, take care, love you.